तो पिछले सात दिन से मैं moto Edge 40 Neo को as a main phone use कर रहा हूँ। ये फ़ोन आप कल से यानी 28 तारीख से फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। ये फ़ोन इक्कीस हज़ार रुपये में लॉन्च हुआ है, कुछ कार्ड ऑफर भी है, उसके बाद ये फ़ोन बीस हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगा। इवन यहाँ पे एक बारह जी बी रैम वाला भी ऑप्शन है एंड I think यही प्राइस अभी बेस्ट है आपको फ़ोन लेने के लिए, क्योंकि इसके बाद ये प्राइस थोड़ा बढ़ जाएगा। तो क्या अभी इस फ़ोन को आपको लेना चाहिए, इस पर बात करते हैं बहुत सिंपल तरीके से। पहली बार इस चैनल पर आए तो मेरा नाम है प्रभवीर, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। पहले देखो बॉक्स कंटेंट, तो आपको बॉक्स में सब कुछ दिया है, कुछ भी आपको अलग से नहीं खरीदना है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान दो कवर पे। कवर पहले तो ये इको फ्रेंडली है, थोड़ा सा एक हार्ड केस आपको मिलता है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कुछ टाइम बाद ये पीला नहीं पड़ेगा और जिस कलर का फ़ोन है आपका उसी कलर का आपको केस मिलता है। ये देख के काफ़ी अच्छा लगा। खैर डिज़ाइन भी आपको देख के I think अच्छा लगेगा। वैसे तो कैमरा मॉडल अभी भी वैसा ही है जैसे दूसरे मोटो के फ़ोन्स में मिलता है, लेकिन ये जो यूनिफॉर्मिटी है ना इस पूरे फ़ोन में, ये जो कलर आपको दिया है, मोटो लोगो देखोगे, कैमरा मॉडल देखोगे, साइड का फ्रेम देखोगे, पहले तो फ़ोन बहुत पतला है, एग्जैक्ट आपको दिखाऊं सेवन पॉइंट सेवन नाइन मिलीमीटर की थिकनेस है। वेट भी चेक करोगे 173 ग्राम तक ये फ़ोन पहुंचता है। और इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि ये फ़ोन पाँच एम एच की बैटरी लेके आता है, तो फ़ोन कंफर्टेबल है, एक यूनिफॉर्मिटी जो कलर में मिल रही है वो भी अच्छी लगती है और लेदर फिनिश की वजह से कोई फिंगरप्रिंट वगैरह नहीं आते एंड ये चीज इसके आपको डिजाइन की पसंद आएगी। खैर ये जो लेदर फिनिश है डे वन पे जैसी थी वैसी अभी भी आपको मिलती है और इवन डिस्प्ले पे काफी इंप्रूवमेंट की है। moto Edge 40 में मैंने कहा था कि थोड़े से स्क्रैचेस जल्दी आ रहे हैं, वैसे तो इस पर भी कोई स्क्रीन प्रोटेक्टर आपको प्री अप्लाइड नहीं मिलता, आपको टेम्पर ग्लास ढूंढना पड़ेगा पहले दिन, लेकिन इन सात दिनों में एक भी मेजर स्क्रैच नहीं है और मैं बिना टेम्पर ग्लास के यूज कर रहा हूँ, तो इसकी भी बिल्ड अच्छी है। इवन यहाँ पे ये चीज मैं बताने जा रहा हूँ, ये कमाल की इन लोगों ने I P sixty eight की रेटिंग आपको दे दी है और इस फोन को पानी में डाल दोगे वो भी डेढ़ मीटर तक, फिर भी इस फोन को कुछ नहीं होने वाला। और ये पॉइंट के बाद मेरे हिसाब से इससे सॉलिड फोन या इससे अच्छी बिल्ड इक्कीस हजार रुपए में आपको मिलेगी नहीं, इतनी अच्छी ये बिल्ड लेके आता है। अब सामने से देखते हो तो आपको एक पंच होल वाली full H D plus P OLED display मिल रही है जो टेन बिट कलर सपोर्ट करती है और H D R ten plus भी सपोर्ट करती है। अब कुछ लोग कंफ्यूज हैं कि पी ओलेड क्या होता है और एमोलेड क्या होता है, तो आपको एक डायग्राम से समझा देता हूँ। एमोलेड में जहाँ पे ग्लास होता है, पी ओलेड में वहीं पे प्लास्टिक होता है, बस इतना सही आपको डिफरेंस मिलता है और क्वालिटी इसकी काफी अच्छी है। आप डिटेल्स देखोगे तो फोर के में एच डी आर पे यूट्यूब पे वीडियो चल रही है, थोड़े से कलर आपको पंची साइड में मिलते हैं, ब्लैक्स वगैरह काफी अच्छे हैं, डिस्प्ले डेफिनेटली आपको पसंद आएगी। इवन नेटफ्लिक्स जैसे ऐप में आपको वाइड वन एल वन का सपोर्ट मिलता है। आउटडोर में यूज करना चाहते हो तेरह सौ निट्स की ब्राइटनेस है, आसानी से यूज कर सकते हो। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है जो कि हर बार और काफी फास्ट काम कर रहा है। और एक फीचर देख के काफी अच्छा लगा कि आपकी आंखों का भी ध्यान रखा गया है, यहाँ पे फ्लिकर प्रिवेंशन जैसा एक ऑप्शन दिया है जिसे आप ऑन करोगे तो फ्लिकरिंग जो होती है एमोलेड में या पीओलेड में वो कम हो जाती है। एंड I think ये चीज ना बाकी ब्रांड्स को भी देनी चाहिए। अब साउंड क्वालिटी के अंदर तो ये हर बार अच्छा काम कर रहे हैं। यहाँ पे आपको ड्यूल स्पीकर मिलते हैं, एक तो बॉटम है, एक ईयर पीस को एज अ स्पीकर यूज किया है और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी है। सच में बहुत लाउड है, अच्छी क्वालिटी, बेस भी प्रोड्यूस करते हैं एंड ये आपको बिल्कुल निराश नहीं करेंगे। और इस बार तो सॉफ्टवेयर के अंदर फीचर्स भी दिए हैं। फोन लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन पे चल रहा है जो है एंड्रॉइड थर्टीन।
यहाँ पे आपको दो मेजर अपडेट मिलेंगे और तीन साल तक सिक्योरिटी अपडेट। तो दो मेजर अपडेट देके ये भी इन लोगों ने अच्छा कर दिया। अब जैसा मोटो का सॉफ्टवेयर होता है एकदम क्लीन वही आपको मिलता है, कोई ब्लोटवेयर नहीं है, कोई एड्स नहीं है। और फीचर्स की जो मैंने बात की थी, यहाँ पे एक सिक्योर फोल्डर करके ऐड हुआ है, इसमें आप ड्यूल ऐप्स क्रिएट कर सकते हो, ऐप्स को हाइड कर सकते हो, ऐप्स को लॉक कर सकते हो। और ये जो तीन फीचर है क्लीन सॉफ्टवेयर के साथ, I think ये काम इन लोगों ने अब अच्छा कर दिया है। अगर आपको सीखना है कि ये कैसे होता है तो मैं आपको एक शॉर्ट वीडियो दे देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, सिंपल देख लेना, साठ सेकंड के अंदर आपको पता चल जाएगा कि ये फीचर कैसे काम करता है। इवन यहाँ पे एक रेडी फॉर करके ऑप्शन मिला है, सिंपल आपको टैबलेट या पीसी में इनका एक ऐप डाउनलोड करना है, उसके बाद फुल फ्लेज्ड आपका ये जो फोन है वो डेस्कटॉप पे आप यूज कर सकते हो और इवन इस फोन को एज अ डेस्कटॉप मोड में भी यूज कर सकते हो। और बेस्ट पार्ट है इस फोन का जो कैमरा है as a web cam use कर सकते हो। तो हाँ, क्लीन सॉफ्टवेयर के साथ इस बार काफी हैंडी फीचर्स भी ऐड हुए हैं और सॉफ्टवेयर काफी स्टेबल है, एनिमेशंस वगैरह, जेस्चर्स वगैरह काफी रिस्पॉन्सिव फील होता है एंड यूज करने में मजा आता है। अभी तक वैसे आपको ये वीडियो भी देखने में मजा आ रहा है तो लाइक एंड शेयर कर देना, इससे वीडियो चल जाएगी और हम भी चल जाएंगे। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की। मीडियाटेक का सेवेंटी थर्टी यहाँ पे प्रोसेसर है, L P D R four X RAM है आठ जी बी और बारह G B, U F S two point two की स्टोरेज है एक सौ अट्ठाईस जी बी और to fifty six G B. पहले आप स्कोर्स देख लो एंड स्कोर्स काफी अच्छे आते हैं इस प्रोसेसर के। इवन स्टोरेज स्पीड देखो, एक जी बी के क्लोज स्टोरेज स्पीड जा रही है एंड ट्रस्ट में सात दिन से मैं लगातार इसे यूज कर रहा हूँ, एक बार भी ये फोन अटका नहीं है। ऐप ओपनिंग आपको दिखाता हूँ, बैकग्राउंड से मैंने सब कुछ क्लोज कर दिया है, एक एक करके ऐप खोलता हूँ एंड आप देख लीजिए कितनी फास्ट ये ऐप खोलता है। और बेस वेरिएंट के अंदर ही आपको आठ जीबी रैम मिलती है, तो जो भी ऐप खोलते हैं वो लगातार रैम में भी रहते हैं, तो हाँ परफॉर्मेंस आपको पसंद आएगी। इवन bgmi जैसे ऐप में ये स्मूथ प्लस एक्सट्रीम सपोर्ट करता है, यानी 60 F P S and 60 F P S के अंदर भी बहुत स्टेबल आपको गेमिंग करा दे रहा है। टच रिस्पॉन्स वगैरह भी अच्छा है। इवन जायरो प्लेयर हो, जायरो के अंदर भी बिल्कुल डिले नहीं है, आसानी से जायरो से खेल सकते हो। बट कुछ लोगों का सवाल था हीटिंग को लेके, काफी कमेंट आए थे मेरी पिछली शॉर्ट वीडियो में, तो उसको थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। तो पहले हमने बीच में खेलना शुरू किया एंड बाय डिफॉल्ट अभी इस टाइम पे ये फोन 36 37 पे चल रहा है और इस रूम में सिर्फ एक फैन ही चल रहा है। उसके बाद हमने आधा घंटे तक इस पे टीडीएम खेला लगातार, उसके बाद हमने आधे घंटे तक बड़े बड़े जो मैच होते हैं वो खेले एंड ये टोटल काम हमने एक घंटे तक किया। उसके बाद टेम्परेचर चेक किया, मैक्सिमम ये फोन 43 डिग्री तक पहुंच रहा है, कोई भी ओवर हीटिंग नहीं है, कोई भी आपको स्ट्रेस लेने वाली बात नहीं है। फिर हमने हीटिंग जो है चार्जिंग के टाइम पे टेस्ट की, तो चार्जिंग लगाने से पहले ये फोन 35 डिग्री था, जैसे हमने चार्जिंग पे लगा के रख दिया, उसके बाद चेक किया तो ये फोन 40 डिग्री तक पहुंचा। ये चीज मैंने जरूर नोटिस किया कि एज कंपेयर टू दूसरे फोन ये स्लाइटली जल्दी गर्म हो रहा है, लेकिन कोई भी ओवर हीटिंग नहीं है। ये चीज आपको मैं शो करता हूँ सीपीयू थ्रोटल टेस्ट से। 60 मिनट तक यानी एक घंटे तक मैंने लगातार सीपीयू थ्रोटल टेस्ट रन किया और ग्राफ देख लो आप, येलो में तो जरूर जाता है लेकिन कहीं पे भी रेड में नहीं जाता। एंड हाँ, ये चीज जरूर कहूंगा कि बाकी फोन के कंपैरिजन में थोड़ा स्लाइटली जल्दी गर्म होता है, लेकिन कोई भी ऐसे टेम्परेचर पे नहीं पहुंचता जिसे आप ओवर हीटिंग जैसा कह सकते हो। 43 डिग्री तक ये फोन मैक्सिमम पहुंचता है, उससे ऊपर नहीं जाता। अब इंपॉर्टेंट चीज है वो है कैमरा, और ये भी चीज इस बार थोड़ी इंप्रूव हुई है। फिफ्टी एमपी का मेन कैमरा जो ओआईएस लेके आता है, थर्टीन एमपी का अल्ट्रा वाइड है और उसे ही आप एज अ मैक्रो भी यूज कर सकते हो। पहली चीज मैंने नोटिस की है मोटो एज 40 से ज्यादा फीचर्स लेके आता है कैमरा ऐप में।
यहाँ पे पहले तो मेन कैमरे के अंदर भी 2x करके एक ऑप्शन है, पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर भी काफी जूम वाले ऑप्शन है। एंड ये सब तो ऐप इंप्रूवमेंट की बात हो गई, सबसे ज्यादा इंप्रूवमेंट हुई है लाइट कंट्रोल के अंदर। यहाँ पे साइड में iQOO Z7 Pro या vivo T2 Pro की फोटो देखो आप साइड बाय साइड, इसका लाइट कंट्रोल यार सच में नेक्स्ट लेवल है। कुछ iQOO या वीवो की ऐसी फोटोज आती है जिसमें वो यूजेबल ही नहीं है, इसमें HDR सच में नेक्स्ट लेवल है। एंड लाइट कंट्रोल डेफिनेटली एक ऐसी चीज है जो इन लोगों ने बहुत इंप्रूव कर लिया है। पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर भी जो जूम वाला ऑप्शन आपको मिलता है उसमें आपको पोर्ट्रेट शॉट्स भी अच्छे लगते हैं और एज डिटेक्शन भी आपको अच्छा मिलता है। जूम करके देखते हो आपको डिटेल्स भी मिलती है। लेकिन एक चीज जरूर इन्हें फिक्स करने की जरूरत है, अभी भी ना एक कलर बूस्ट करता है। अब साइड बाय साइड iQOO की एक फोटो दिखाता हूँ जिसमें आप ये ग्रीन लीव्स देखो, उसमें कैसे सटल सी आ रही है, इसमें थोड़ा सा ये कलर बूस्ट कर देता है। कुछ लोगों को ये चीज पसंद आ सकती है, लेकिन हाँ कलर बूस्ट और कलर एक्यूरेसी के अंदर अभी इन लोगों को काम करने की जरूरत है। वैसे रात के अंदर भी सेम चीज आपको या लो लाइट के अंदर भी सेम चीज आपको मिलेगी कि आपके जो कलर्स हैं वो थोड़े से ये बूस्ट कर देता है, हल्के से सैचुरेटेड आपको कलर मिलते हैं, लेकिन ओवरऑल फोटो दिखने में तो अच्छी लग रही है। जूम करके देखते हो आपको डिटेल्स मिल रही है, स्किन टोन्स भी अच्छी है, इमेजेस काफी क्लियर और काफी ब्राइट मिलती है। तो हाँ इंप्रूवमेंट हुई है, थोड़ा सा कलर एक्यूरेसी और इंप्रूव कर लें, कैमरा इनका तगड़ा हो जाएगा। अब वीडियो बनाते हो 4K 30 FPS तक ये फोन सपोर्ट करता है एंड OIS की वजह से एकदम स्टेबल फुटेज बनती है, वो भी 4K के अंदर। एंड हाँ मेन कैमरा इज डेफिनेटली एक ऐसी चीज है जिसे आप दिन में यूज कर पा रहे हो, फुटेज अच्छी बन रही है वीडियो की, रात में या लो लाइट के अंदर भी आप इसे यूज कर सकते हो। लेकिन थर्टीन एमपी का जो अल्ट्रा वाइड है उसे आप दिन में यूज कर सकते हो, दिन के अंदर ही यूज करने लायक फोटोज दे देगा, लेकिन रात के अंदर या लो लाइट के अंदर उतनी आपको डिटेल्स नहीं मिलती। सेल्फी कैमरा भी आपको काफी बड़े सेंसर का मिलता है, थर्टी टू एमपी का सेल्फी कैमरा है। दिन में यूज करते हो, जूम करके देखते हो, पहली चीज आपको डिटेल्स मिलती है। यहाँ पे भी आपको लाइट कंट्रोल अच्छा मिलता है, लेकिन लो लाइट के अंदर हल्का सा समहाउ इसमें उतनी डिटेल्स नहीं आ रही है, हल्की सी नॉइज आ रही है और हल्की सी मुझे ओवर शार्पनेस फील हुई। तो रात में जरूर थोड़ा सा ध्यान देना है। वैसे वीडियो बनाते हो तो फोर के थर्टी एफ से फ्रंट कैमरा भी वीडियो बनाता है और कमाल की बात है कि फ्रंट कैमरा भी एकदम स्टेबल फुटेज बनाता है। तो वीडियो क्वालिटी के अंदर इन लोगों ने अच्छा काम किया है। सारी फोटोज मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दी है, आप खुद जाके भी देख सकते हो। थोड़ा सा कलर बूस्ट है और सेल्फी कैमरा थोड़ा सा लो लाइट के अंदर आपको ध्यान रखना है, वरना ओवरऑल कैमरा इंप्रूव हुआ है। अब नेटवर्क भी एक इंपॉर्टेंट चीज है and one of the most stable five G आपको यहाँ पे मिल रहा है। फाइव जी प्लस लिखा जाता है, VoNR का भी सपोर्ट है, पंद्रह फाइव जी के बैंड मिलते हैं, एनएफसी का भी सपोर्ट है। नेटवर्क के अंदर आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है। दो माइक दिए गए हैं एंड कॉल क्वालिटी भी आपको अच्छी मिलती है। कुछ लोग कॉल रिकॉर्डिंग का जाना चाहते हैं तो यहाँ पे गूगल का डायलर है, जब आप कॉल रिकॉर्डिंग पे दबाते हो तो हाँ नेक्स्ट पर्सन को पता चल जाता है। सिम स्लॉट भी वैसे ऐसा दिया है जहाँ पे आप दो सिम लगा सकते हो, यहाँ पे एसडी कार्ड का ऑप्शन नहीं है। अब बैटरी के अंदर भी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और सिक्सटी एट वॉट का चार्जर आपको बॉक्स में मिलता है, जो इस फोन को पंद्रह मिनट के अंदर ही पचास परसेंट चार्ज कर देता है। फोर्टी फाइव से फिफ्टी मिनट्स के अंदर ये जीरो से हंड्रेड भी चार्ज हो जाता है। तो हाँ चार्जिंग टाइम अच्छा है, बैटरी साइज अच्छा है, इवन बैटरी लाइफ भी अच्छी है। यहाँ पे आपको मैं दो बैटरी स्टैट्स दिखा देता हूँ। ये मैंने फाइव जी पे यूज किया है। इजिली जो फोन है पाँच से छह घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम दे देता है। छह घंटे तब जब आप बहुत हैवी यूज करते हो लेकिन गेमिंग नहीं करते हो, और पांच घंटे तब जब आप गेमिंग भी करते हो और हैवी टास्क भी करते हो। ये स्टैट्स थोड़ा पॉज करके देख लेना, आपको अच्छा आइडिया मिल जाएगा। अब लेकिन यहाँ पे आइडल ड्रेन भी है, बैटरी लाइफ और अच्छी हो सकती थी अगर ये नेटवर्क के अंदर ये ऑप्शन देते। यहाँ पे नेटवर्क के अंदर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि आपने फाइव जी सेलेक्ट किया है और फाइव जी अगर आप यूज नहीं कर रहे हो तो ये फोन फोर जी पे शिफ्ट हो जाए। अगर आपने फाइव जी सेलेक्ट किया है ये फोन लगातार कॉन्स्टेंट फाइव जी पे ही चलता रहेगा। जैसे रात को मैं फाइव जी पे छोड़ के सोया था, ग्यारह पे सुबह जब उठा तो 5G चल रहा था एंड चार परसेंट बैटरी बची, सात परसेंट का आइडियल ड्रेन। और अगर ये फोन 4G पे शिफ्ट हो जाता तो ये आइडियल ड्रेन आपको नहीं मिलता, क्योंकि जब मैंने 4G पे सिलेक्ट करके छोड़ा था इस फोन को तो सिर्फ दो परसेंट का आइडियल ड्रेन। तो हाँ, ये जो 5G वाला नेटवर्क है वो यार बैटरी लगातार काफी ड्रेन कर रहा है, क्योंकि इसमें 5G से नीचे जाता ही नहीं। तो एक अच्छी बात भी देख सकते हो कि इसमें 5G सबसे ज्यादा कांस्टेंट मिलता है। आई थिंक मोटो वाले ये ऑप्शन ऐड कर दे कि जब आप 5G यूज नहीं कर रहे हो 4G पे शिफ्ट हो जाए तो उसके बाद ही आइडल ड्रेन आपको नहीं मिलेगा। वरना बैटरी साइज अच्छा है, चार्जिंग टाइम अच्छी है और स्क्रीन ऑन टाइम भी आपको अच्छा मिल रहा है। ये फिक्स कर लें, बैटरी लाइफ और तगड़ी हो जाएगी। अब आखिरी में क्या इस फोन को आपको लेना चाहिए, तो आप लोगों को सिर्फ तीन चीजों को ध्यान रखना है। हल्के से कलर बूस्ट हो रहे हैं, रात में सेल्फी कैमरा और इंप्रूवमेंट मांग रहा है, 5G के अंदर जो आइडल ड्रेन है उसे ये लोग फिक्स कर दें। इसके अलावा इस फोन में कोई दिक्कत नहीं है। पहले तो फोन एकदम सॉलिड है, I P sixty eight की रेटिंग है जो दूसरे फोन कोई दे नहीं रहे हैं, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, फिर भी फोन को काफी हल्का रखा है, डिस्प्ले अच्छी है, साउंड क्वालिटी अच्छी है, परफॉर्मेंस अच्छी है, सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस तो इस बार कमाल कर दिया है, नेटवर्क भी एकदम स्टेबल है और मेन कैमरा इस बार काफी इंप्रूव हुआ है। तो हाँ, बस वो तीन चीजों का ध्यान, उसके अलावा इस फोन में कोई कमी नहीं है। होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। मैं ऐसे simple straight to the point इधर उधर के बात नहीं वीडियोस बनाता रहता हूँ, तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना, आपकी सपोर्ट की काफी जरूरत है। वीडियो अच्छी लगी है लाइक एंड शेयर करते हैं अपने दोस्तों यार और पड़ोसियों के साथ। कोई सवाल रह गया तो कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.